वेलकम बैक, माई 11th Standard लवली किट्स, यूमन एक्टिविटीज देख रहे थे, इंड्रोड़क्शन देखा हमने कॉमर्स और बिजनेस का, जिसमें हमने यूमन एक्टिविटीज देखा, नौन एक्टिविटी, एक्टिविटी, इक्टिविटी, इफी टॉक अबाउट, नौ इक्टिविटी, तीन पार्ट में डिवाइड़ था, फिर से याद दिला देता हूँ, बिजनेस, प्रोफेशन और एंप्लाइमेंट, जिसमें से हमने बिजनेस और प्रोफेशन वाला पार्ट देखा, लेट इस चेक आउट एंप्लाइमेंट, लेकिन उसके पहले, मैं, I hope ऐसी आशा करता हूँ कि आप लोगों ने उस अपॉइंटर्स देखे होंगे जो 7-7 फीचर्स थे, if you talk about business, तो उसमें 8 या 10 फीचर्स थे, whereas profession के 7-8 फीचर्स थे, आपने देखे होंगे, उसके definition देखे होंगे, यह नो बहुत important है, बताया था last lecture में, last lecture में शेयर किया था, business, professional employment, very much important, एक पार्ट तो आपके first examination में आता ही आता है, so you have to check that in the detail, तो उसको बाहाट कर लीजेगा, बहुत beneficial होंगा, are you getting it? तो चलो, शुरू करते हैं, 1.3.3, what is employment, okay, employment क्या कहता है, it is an economical activity in which people work for others, क्या करता है, यह भी एक economical activity है, जिसमें पैसे का लेन देन होता है, there is a transaction of money, are you getting, तो एक बंदा, दूसरे बंदेगी लिए इसके अंदर काम करता है, okay, there is relationship between two, दो लोगों का रिष्टा होता है, यहाँ पे एक होता है employer, दूसरा होता है employee, चलो देखते हैं, यह employer कौन होता है, employer is a person who offers the work and a person who accepts the work is employee, जो बेक्ती काम देता है, क्या करता है, काम देता है, वो कौन होता है, वो employer होता है, और जो काम को ले रेता है, काम करता है, वो कौन होत होता है employee होता है क्यों खरते हैं ऐसे कोई love and affection में नहीं लब and affection नहीं होता वहां पर होता है economical activity economical activity well पैसा come in the picture money came in the picture okay बदले में उनको remuneration मिलता है remuneration is again nothing but something in return that they are getting okay उस terms and condition होते हैं दोनों agree होते हैं okay जैसे foreign example उस terms and condition में दोनों को agree क्यों होना पड़ता है उसके पीछे भी reason होता है आप किसी को बोल रहे हो कि यह पूरा एक खेत है इसको clean कर दो पूरे उस खेत को clean करने के लिए मैं आपको 200 रुपए दूँगा आपको काम करने हैं वालों 200 रुपए में अगर satisfied है if he is agree then no problem तो कोई problem नहीं होगी लेकिन agree नहीं है तो आप उससे काम नहीं करवा सकते हैं यानि आप 200 रुपए दे रहे हैं तो as a employer अगर आप 200 रुपए दे रहे हैं तो आपका employee जो आपके लिए काम करें तो दूसर रुपए में agree होना चाहिए है इसलिए यहां पर उन्होंने क्या दिया है दोनों का terms और condition क्या होना चाहिए ग्रीड होना चाहिए दोनों को मानना चाहिए ओके चल लेड़ सी features ओके हमने देख लिए employment क्या है employer employee किसे कहते है पैसे पैसे picture में आते हैं दोनों terms and conditions पर होने चाहिए लेड़ सी बोड़ इस फीचर इस टौकिंबाउट यहां पर भी साथ features है ओके seven features है अगें लेड़ सी एम तो आपको पता ही होगा मैंने बताया कि क्या होता है यहां पे भी employer employee के लिए यह विए इम होता है जो employee होता है उसके पास कुछ काम होता है तो वह चाहता है कि यह काम कोई करे उसके लिए उसके बिहाब पर और जो employers होते हैं उनका क्या कि उनको पता है में काम करूँ हो तो मुझे इंटर्म पैसा मिलेगा तो यहाँ भी इंशॉड एम का में मतलब मकसद क्या है आपर जो एम है जो गोल है क्या एचीव करना है there is achieve something is nothing but and money money earn करना ही यहाँ का भी main important है okay कोई फ्रीमिल किसी के लिए काम नहीं करता are you waiting let us see qualification second point qualification क्या बता रहा है each job requires some qualification किसी भी job को करने के लिए आपको उसका knowledge होना चाहिए यानि कोई ना कोई qualification होनी चाहिए the job can be skilled or unskilled job two type के होते हैं तो skilled होता है जो किसी चीज में knowledgeable person होता है unskilled okay चलो skilled job अगर मैं बताऊं तो skilled job का qualification for an example जैसे एक nurse है तो nurse का job करने के लिए उसके पास skill होना चाहिए वो knowledge होना चाहिए किस तरीके से वो nurse का job complete करेगा whereas unskilled अगर कोई office boy है office boy को एक person को एक जगे से दूसरे address पर लेगे जाने के लिए कौन सी skill की जोड़े पढ़ेगा कोई बड़े MBA करना पढ़ेगा उसके लिए नहीं simply वो क्या करेगा move करेगा तीसरा point क्या कहता है monetary return थोड़ा सा मैंने यह जाकी दिखाई थी आपको यहाद आ रहा है wages की लिए मेनने क्या कहा था याद करो किसको दिया जाता हैventh वर्कर्स को दिया जाए या तो डेली देते हैं या तो weekly दिया जाता है salary किसको दिया जाता एya office person को दिया जाता है monthly होता है ऑ care अगर मैं आपको बता हूँ तो जो पर सेलराइट परसन होते हैं, उनको थोड़े बहुत आफर्स होते हैं, जैसे उनका, जिस घर में वह स्टे करते हैं, तो उनको कॉटर दे जाता है, जैसे रहने के लिए बेरेस सबसडाइज्ट फूड दिया जाता है, उनको खाने की फैसे देजिदें, उनको एच्छा कैंट होता हैं, वेज़ेस और सेलरी इस गिवन अज फिनांशिल रिटर्न तो एंप्लोई आफर कम्प्रीटिंग अफ वर्क, जब काम खतम हो जाता है, तब जाकर क्या मिलता हैं उनको वेज़ेस या सेलरी पाम के पहले, नहीं पहले काम करो, फिल ले जाओ, वेज़ेस जाएगा, वेज़ेस नहीं कि पहले हो क्रीन करें और फिर उसको दोसों के बदले दस बीस रुपे लिगी बेज लेंगे, नहीं, चौह देल के लिए नहीं चलेगे, पहले ही डिसाइड करना पड़ेगा, तो जैसे मैंने बताया, आगे का पॉइंट है, वेज़ेस आर पेड़ अश्वेक ही बेनिफट दे जाता है, जैसे सेलरी के साथ बोनस दे दिया, कुछ अच्छा काम کیया तो बोनस मिल गया, दिवाली पे बेसिकले बोनस मिल जाता है, कॉटन पॉष्टे, रहने के लिए उनको भर दे दिया, सुटसड़ाइस्ट फूड दे दिया, कहाँ पर subsidized food दिया, canteen में, जो आपको खाना बाहर 100 रुपे गा मिलेगा, आपके office का कोई canteen होगा, तो वहाँ पे वो आपको 50 रुपे में भी मिल सकता है, ओके, fourth point कहता है, capital, अब यहाँ पे employment के लिए, if we talk about employee, जो काम कर रहा है, उसको capital की जगवत नहीं है, क्योंकि जो काम करवाएगा, वो खुदी क्या करेगा, आपको पता है, सारा इंतिजाम करके उसको देगा, okay, capital किसका लगेगा, जो मालिक होगा, जो employer होगा, यहाँ पर भी fourth point में वही लिखा है, no capital is required for employment because employee provide each and everything to employee, for completing the job, job complete करने के लिए सारी चीजे महिया कराता है, employer, employee को, okay, let us see lovely student, fifth point, registration, यहाँ पी क्या कह रहा है, no registration is required, every employee has to follow the rules and regulation maintained in the terms and condition of employment contract, कोई registration कोई government के पास जाके कोई registration नहीं करवाना है, सारे rules and regulation जो भी मालिक देगा, okay, उसको सिर्फ follow करना है, okay, employees को rules and regulation के साथ move on करना है, जो contract में mention होगा, non transferability, same, last time मैंने बताया था, कि क्या कोई doctor अपने चीज़ों को पासान कर सकता है, साथ सिर्फ दवाईयां दे सकता है, अपने knowledge को नहीं दे सकता, यहाँ बर भी वही है कि जो भी वो work करते हैं, वो transfer उनके sonny और daughter को नहीं किया जा सकता, Let us see seventh point, nature of work, every employee is expected to complete the work, सारे जो भी employee होते हैं, उनसे ही expectations होते हैं, कि वो क्या करें उस काम को खतम करें, okay, जो भी काम उनको दिया जाता है, और the nature of work, और you can say the nature of job is decided the nature of work, the nature of their job होता है, जो काम होता है, वही decided होता है, as a nature of work, okay, so this is about the part, हमने तीनों पार्ट कवर किया, business, professional, employment, जो किस activity में था, आपको याद, it is in the economical activity, तो मैंने वीडियो के starting नहीं कहा था, ज्याम से देखिएगा, और इन तीनों पॉइंड को आयो, आप अच्छे से थरू कर लेंगे, मेरा next वीडियो आप तक पहुंचने तक, are you getting, तक तक हे लिए, देखते रहिए, हसते रहिए, और मस्कुराते रहिए, बाई बाई